प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो यहाँ पे RITES में जो है आपका Apprenticeship Training को लेकर अपडेट जारी किया गया है और इसके लिए जो है आपको फॉर्म भरने होंगे। फॉर्म भरने के लिए आपको जो है यहाँ पे डेट दिया गया है, जो कि 1 दिसंबर से फॉर्म भरा जा रहा है और 20 दिसंबर तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। ओके, यहाँ पे आपका कौन-कौन से एलिजिबल हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Graduate अप्रेंटिस के लिए स्टाइपेंड जो है 14,000 दिया जाएगा, जिसमें बी बी टेक और नॉन इंजीनियरिंग वाले भी यहाँ पे एलिजिबल हैं। तो यहाँ पे बी बी टेक वालों के लिए 117 और नॉन इंजीनियरिंग वालों के लिए 43 Graduate में, और Diploma अप्रेंटिस के लिए 12,000 और इसके लिए 3 ईयर का Diploma आपके पास होना चाहिए। कौन-कौन से ब्रांचेज में निकाली गई है वो आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें 28 सीटें हैं। और ITI यानी ट्रेड अप्रेंटिस के लिए 10,000 स्टाइपेंड दिए जाएंगे। और यहाँ पे आपका जो है फुल टाइम ITI पास आउट होने चाहिए। 69 सीटें यहाँ पे दिया गया। टोटल जो है दो सौ संतावन सीटें यहाँ पे जो है आपका है। यहाँ पे Graduate में अगर बात किया जाए तो सिविल का जो है 39 है, इलेक्ट्रिकल का 21 है, सिग्नल एंड टेलीकॉम का 16, मैकेनिकल का जो है 38 और केमिकल एंड मेटलर्जी का 3, इस तरीके से 117 टोटल आता है। Graduate नॉन इंजीनियरिंग में फाइनेंस और एचआर का जो है मिलाकर 43, 28 और 15। Diploma में यहाँ पे सिविल का 7, इलेक्ट्रिकल का 5, सिग्नल एंड टेलीकॉम का 4, मैकेनिकल का 11, केमिकल एंड मेटलर्जिकल का 1, टोटल 28 सीटें यहाँ पे दिया गया। ITI ट्रेड में बात किया जाए तो सिविल का 2 और इलेक्ट्रीशियन का 4, अदर ट्रेड का जो है 10 और कैड ऑपरेटर और ड्राफ्टमैन का जो है 53 यहाँ पे टोटल जो है यहाँ पे फिफ्टी, सॉरी, 69 आपका होता है। और ग्रैंड टोटल अगर बात किया जाए तो दो सौ संतावन सीट आपका यहाँ पे हो जाता है। बात किया जाए शॉर्ट लिस्टिंग कैसे किया जाएगा, तो शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा based on merit list formed on the basis of percentage of marks obtained in the essential qualification applicable to the respective trade. There will be no written test और इंटरव्यू, कोई भी रिटन टेस्ट या इंटरव्यू आपका नहीं लिया जाएगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है आपका जनरल का 60% और S C S T O B C का जो है 50% मिनिमम होना चाहिए। आप अगर ITI हैं तो एन सी वी टी या एन सी वी टी जो भी हो, और अगर आप डिग्री या Diploma है तो ए आई सी टी ई से अप्रूव्ड होना चाहिए। और not eligible to apply apprentice, eligible नहीं है। पहला candidate waiting result for essential qualification, जो रिजल्ट के लिए वेट करना है वो नहीं।
इसके अलावा 18 नोट कंप्लीटेड 18 साल तो वो सारे यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। अप्लाई करने के लिए आपको जो है यहाँ पे अगर आप Diploma और डिग्री है तो आपको नेट्स पे जाकर इनरोलमेंट लेना होगा। और अगर आप ITI हैं तो आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया पे जाकर जो है एक इनरोलमेंट वहाँ से आप जो है जाकर कर पाएंगे। After applying on the respective NATS और N A P S portal, जैसे ही आपको एक मिल जाएगा आपको एक इनरोलमेंट आईडी, तो उसके बाद आप यहाँ पे जो है ये अप्लाई कर सकते हो। ये फॉर्म का लिंक दिया गया है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने ओपन एक नया पेज होगा। आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। अगर आपके पास नैट्स का इनरोलमेंट आईडी है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये आपका फॉर्म आ जाता है। ये फॉर्म आपको जो है डिटेल्स भर देना है, क्योंकि यहाँ पे नैट्स का रेफरेंस या इनरोलमेंट आईडी जो है मांगा जाता है। और उसके बाद आपको जो है डॉक्यूमेंट और प्रूफ जो कि pdf में होना चाहिए, ये आपका जो है सबमिट कर देना होगा। और उसके बाद आपका जो है आपको मैसेज या कॉल किया जाएगा कि आपको जो है सिलेक्ट किया गया है, आप इस दिन जो है आकर ज्वाइन कीजिए। जो भी आगे का प्रोसेस होगा वो आपको यहाँ पे जो है बताया जाएगा आपको मेल या मैसेज के थ्रू। तो 20 दिसंबर तक आप ये कर सकते हो। बाकी इससे रिलेटेड जो, जो भी अपडेट्स होंगे आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि इससे रिलेटेड हर छोटी और बड़ी अपडेट आपको जो है टाइम टू टाइम मिल सके। मिलते हैं नई वीडियोस में नई अपडेट के साथ। Thank you.